इसे ओशधी पोदे के बारे में बताने जार रहे हैं होशक तनवसे समरुद्ध होते है你看 लोब्या की दूरर्खने का काम करते है लोबिया रोग मुक्त रहने में मदद कर सकता है NCBA में प्रकाशित एक शोद के अनुसार कुछ दालो और सुखी बिंग में एंटी कैंसर गुन पाए जाते है इन ही बिंच में लोबिया भी शामिन है येसे में यह माना जा सकता है कि इसका सेवन कर कैंसर जेसी कात्व बिमारियों को दूर रखा जा सकता है उच्च रक्तचाप के कारण आट एटेक, किड्नी डेमेज जैसे जोखिम उत्प होने की आशंकार रहती है इस समश्या से बचने रहने में लोबिया की फली मदद कर साबिक हो सकती है दरसल लोबिया में एंटी आइपर सेंसिटिव गुण पाये जाते है जो बढ़ते हुए रख्तचाप को नियंतरित करके उसमें सहायक साबित हो सकते है लोबिया का सेवन मदू में की समश्या में फैदेवन साबित हो सकता है इसके लिए लोबिया की फली में पाये जाने वाले पॉली फिनोल की अहम भूमिका हो सकती है अगर कोई लंबे समय से बीमारी से ग्रसित है तो इस समश्या से छुटकारे दिलाने में लोबिया मददगार साबित हो सकता है दरसल लोबिया की फले में फेनोलिक योगिक पाये जाते हैं जो शरीर को सुरुक्षा प्रदांग करने का काम कर सकते हैं इस से लंबे समय में चली आ रही बीमारी से उबरने में कुछ मदद बिल सकती है बता दे कि क्रोनिक डिसेजिज में कैंसर, एजिंग, मदुमें और रदयोग आधिशामिल है लोबिया को कई तरह से खाया जा सकता है और इसके स्वात के साथ पोशन का भी लाब उठाया जा सकता है पर हाँ, एक चीज हम स्पश्ट कर दे कि अगर कोई इस अवस्था में है तो उसे डोक्टर की सला पर ही इस गरेलू उपचार का इस्तेमाल करना चाहिए धन्यवाद अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले